Hello friends and welcome to the Exams Made Simple and we are back again with the Hindu complete newspaper analysis for 26th of May 2022. 26 मई 2022 का the Hindu newspaper analysis देखेंगे। शुरू करने से पहले सबसे पहले आपके लिए प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहेंगे जो कि आपको ऑब्जेक्टिव्स में मदद करेंगे और आपको प्रिपेयर करेंगे कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आप कैसे करें। एक चीज़ और, अगर आपको कंटेंट पसंद आता है तो लाइक करने में बिल्कुल हिचक और झिझक मत रखा करिए, उसको लाइक ज़रूर करा करिए वीडियो को। अगर आपको पसंद आता है कंटेंट तो please do like it and do share it among your friends. Start करते हैं सबसे पहले आज के सवालों के साथ। सबसे पहला सवाल है Uttaramerur inscriptions are related to. Uttaramerur inscription इनमें से किससे रिलेटेड है? ऑप्शंस आपके सामने है, परांतका वन के naval expedition to Sri Lanka, second है Nataraj temple at Chidambaram, C है military administration of the Maurya kingdom and D है village administration under the Chola administration. तो आपको बताना है कि उत्तरामेरूर इंस्क्रिप्शन में से किससे रिलेटेड है। सेकंड क्वेश्चन जो है वो है consider the following statements regarding the Bibi ka Maqbara. Bibi ka Maqbara के रिगार्डिंग स्टेटमेंट्स दिए हैं। पहला स्टेटमेंट कह रहा है it is a tomb located in Andhra Pradesh. Second है it was commissioned in 1660 by the Mughal emperor Aurangzeb. Third है it is known as the Taj of the Deccan because of its striking resemblance of the Taj Mahal. आपको बताना है कि कौन से स्टेटमेंट्स करेक्ट है, 1 and 2, 3 only, 2 and 3 या 1 and 3। Question number 3 is consider the following statements. अब कुछ स्टेटमेंट्स दिए हैं। पहला statement, Satavahana kings mainly used silver and gold as materials for their coins. Second है Satavahana coins are devoid of any beauty और आर्टिस्टिक मेरिट। तीसरा है Satavahana coins constitute a valuable source material for their dynastic history. आपको बताना है करेक्ट स्टेटमेंट कौन से हैं, 1 and 2, 2 and 3, 1 and 3 या 1 2 3। So these are the 3 questions for you today. Ancient history के क्वेश्चंस हैं, अगर आप आंसर कर सके तो बढ़िया है। आंसर मैं आपको बताता हूँ, आप मैच करके जरूर बताइए कितने आपने सही किए। पहला सवाल है उत्तरामेरूर इंस्क्रिप्शन का पूछा था मैंने आपसे, तो इसका करेक्ट आंसर होगा D, village administration under the Chola administration. तो याद रखिएगा कि चोला किंगडम के अंदर का जो विलेज एडमिनिस्ट्रेशन था, जो कि काफ़ी फेमस भी है, वो उत्तरामेरूर इंस्क्रिप्शन में ऑलरेडी मेंशन्ड है, तो इसका आंसर हो जाएगा डी। दूसरा सवाल मैंने आपसे पूछा था बीबी का मकबरा के रिगार्डिंग। अब देखो पहला स्टेटमेंट तो बिल्कुल गलत ही हो गया कि sir tomb located in Andhra Pradesh, ये औरंगाबाद महाराष्ट्र में लोकेटेड है, तो पहला स्टेटमेंट गलत हो गया। जैसे ही पहला गलत हुआ आपका बचा 3 और 2 एंड 3। अब औरंगजेब में किया था और लगभग 6, देखो क्या होता है ईयर बहुत ज़्यादा, जब बहुत स्पेसिफिक क्वेश्चन ईयर रिगार्डिंग हो तभी वो गलत करता है यूपीएससी, अदरवाइज जब उसका टारगेट ईयर नहीं होता ना तो यूपीएससी ईयर आपको गलत नहीं देगा। तो जैसे यहाँ पे टारगेट था कि औरंगजेब ने बनवाया था कि नहीं, ये इसका टारगेट है, तो ईयर वो अमूमन गलत नहीं देगा। लेकिन हाँ, अगर जैसे देखा कि पहला इसका जो कॉन्फ्रेंस हुआ था वो जैसे किसी कॉन्फ्रेंस के बारे में पूछेगा कि पहला कॉन्फ्रेंस 2008 में हुआ था, तो यहाँ पे फोकस ही ईयर है, तो यहाँ पे वो गलत कर सकता है। लेकिन अगर बोलेगा कि यहाँ पे जो फ्रांस के द्वारा इसको होस्ट किया गया था पहली बार 2017 में। तो फिर ऐसे में ज़्यादा अमूमन, मैं अमूमन की बात कर रहा हूँ, अदरवाइज देने को तो कुछ भी कर सकता है, लेकिन ऐसे में जो फोकस देखना पड़ेगा आपको, ये भी आपको ट्रिक होती है, यू ऑब्जेक्टिव सॉल्व करने की भी ट्रिक होती है, तो यहाँ पे भी आपको ध्यान देना है, ठीक है ना। तीसरा सवाल मैंने आपसे पूछा सतवाहनास के रिगार्डिंग। देखो पहला स्टेटमेंट गलत है, क्योंकि अगर आप सतवाहना के किंगडम को पढ़ें तो उनका जो कॉइन्स थे वो लेड के कॉइन्स यूज़ करते थे, ठीक है ना, ना कि सिल्वर के कॉइन्स, ज़्यादातर वो लेड के कॉइन यूज़ करते थे और सिल्वर बहुत कम मात्रा में होता था उनके पास, इसलिए उन्होंने एक कॉइन बनाया था सिल्वर प्लस कॉपर का एक कॉइन बनाया था, सिल्वर प्लस कॉपर का एक कॉइन बनाया था जिसको वो पोटिन बोलते थे, पोटिन, याद रखेगा। सतवाहनास के ही फैक्ट बता रहा हूँ कि वो लेड के कॉइन यूज़ करते थे, पहली चीज़। दूसरा गोल्ड ज़्यादा यूज़ नहीं करते थे कॉइन्स में, गोल्ड तो यूज़ ही नहीं करते थे, सिल्वर भी बहुत कम मात्रा में, वो भी सिल्वर का वो एलॉय यूज़ करते थे, सिल्वर प्लस कॉपर के साथ, इसको पोटिन बोलते थे, पोटिन कॉइन्स। तो ये भी आपको याद रखना है। तो these are some basic facts regarding Satavahanas. दूसरा स्टेटमेंट बिल्कुल अ, सही है कि वो उनके कॉइन्स में कोई आर्टिस्टिक ब्यूटी या मतलब न्यूमिस्मैटिक्स जिसको हम बोलते हैं, अगर, अगर आपको टर्म पता हो तो जो कॉइन्स की स्टडी होती है उसको हम क्या बोलते हैं, न्यूमिस्मैटिक्स, न्यूमिस्मैटिक्स, न्यूमिस्मैटिक्स बोलते हैं। तो ये जो यहाँ की अगर आप न्यूमिस्मैटिक्स देखेंगे इस यहाँ के कॉइन्स की तो बहुत ज़्यादा ब्यूटी आपको देखने को नहीं मिलेगी। एंड ऑब्वियसली बात है कहीं के भी कॉइन हो वो valuable source of dynastic history होते ही होते हैं, तो ये भी यहाँ पे सही है। तो आ, इसका आंसर होगा 2 एंड 3, पहला स्टेटमेंट ज़रूर इसमें गलत रहेगा। तो I hope you got clarity. Mains question of the day देख लीजिए। आज का mains question of the day G S three का जो इंटरनल सिक्योरिटी वाला पार्ट है उससे रिलेटेड है। क्वेश्चन है, to what extent are the international organisations and collaborations effective in controlling the terror financing across the globe. आपको बताना है कि जो इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं या कोलैबोरेशंस हैं वो किस तरीके से कंट्रोल करती हैं टेरर फाइनेंसिंग को अक्रॉस द ग्लोब, कितना सक्सेसफुल हुई हैं, कितना फेल हुई हैं, ये सारी चीज़ें आप इसमें काम कर सकते हैं। 150 वर्ड्स में आंसर लिखना है, ज़्यादा बड़ा आंसर नहीं लिखना है। थोड़ा बहुत आपको इसमें एफ ए टी एफ का रोल बता देना है ना, तो एफ ए टी एफ का रोल बता देना है। थोड़ा जो मनी लॉन्ड्रिंग, अ, अ, ग्रुप बना है, एंटी मनी लॉन्ड्रिंग ग्रुप, उसके बारे में थोड़ा बता दीजिए, एशिया पैसिफिक के रिगार्डिंग जो बना है, है ना। इसके लिए ये सारी चीज़ें थोड़ा बहुत तो आप बता दीजिए और उनके बाद ये बता दीजिए कितना ये सक्सेसफुल हुई, कितना नहीं हुई है। इतना ही आंसर है, ज़्यादा कुछ नहीं है। इंट्रोडक्शन में थोड़ा टेरर फाइनेंसिंग को एक्सप्लेन कर दीजिएगा, बॉडी में लिख दीजिएगा। I hope you got clarity regarding that as well. आगे मूव करते हैं, देखते हैं आ, क्या न्यूज़ आइटम्स हैं जो इंपॉर्टेंट प्रीलिम्स के लिए इंपॉर्टेंट है काफ़ी ज़्यादा। अभी देखो सबसे पहले इंपॉर्टेंट बता दूं आपको कि टाइम के 100 मोस्ट इन्फ्लुएंशियल पीपल्स की जो लिस्ट आई है 2022 के, उसमें 3 इंडियंस जो हैं उन जिन जो थोड़ा जो थोड़ा न्यूज़ में है वो उसमें गौतम अडानी, आप सबको पता है गौतम अडानी कौन है, है ना, अडानी का तो पता है आपको। दूसरा एक इंपॉर्टेंट है सुप्रीम कोर्ट की लॉयर है करुणा नंदी, करुणा नंदी का नाम याद रखिएगा, सुप्रीम कोर्ट लॉयर है Karuna Nundy. She has also been there in the list of 100 most influential people. And third है Kashmiri human right activist Khurram Parvez. तो Khurram Parvez is the third person to in that list, है ना, Time most influential people of to of the world 2022। तो कौन कौन है? ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट कश्मीर के कौन? खुर्रम परवेज, और जो करुणा नंदी हैं सुप्रीम कोर्ट की lawyer, Karuna Nundy supreme court lawyer, and Gautam Adani हम सबको पता है बिजनेसमैन एंड ऑल, ठीक है ना। तो ये कुछ नाम थे। देखो क्या है इंपॉर्टेंट है कि आप सिर्फ यूपीएससी तो देंगे नहीं, और यूपीएससी भी देंगे तो ऐसा नहीं कि यूपीएससी आजकल ऐसा सवाल नहीं पूछ रहा है, यूपीएससी भी आजकल बिल्कुल फैक्चुअल भी पूछने लगा है। अगर आपने पेपर देखा हो पिछले 2-3 साल का तो बिल्कुल वो पूछ रहा है ना। तो ऐसे में आपको तैयार रहना है कि इस तरीके के क्वेश्चंस वो पूछे और आपसे बने, ठीक है ना। And that is the thing. दूसरी जो इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम की एक, एक इंडेक्स आती है जिसको हम travel and tourism development index बोलते हैं। तो अगर आपसे यूपीएससी क्वेश्चन पूछते हैं कि travel and tourism development index कौन निकालता है, याद रखिएगा travel and tourism development index, तो कौन निकालता है इसको? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम निकालता है। अभी डेवोस में मीटिंग हो रही है तो आप सबको पता है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम ने उसी के अंतर्गत ये travel and tourism development index निकाला है। इंडिया की जो रैंक है वो फिफ्टी फोर्थ प्लेस पर रखा गया है 2021 के लिए। तो ये 2021 की रैंकिंग थी जो कि रिलीज़ की गई है, 2021 की रैंकिंग है जो रिलीज़ की गई है। 2019 में जो इंडिया था वो फोर्टी सिक्स्थ प्लेस पे था, अभी इंडिया फिफ्टी फोर्थ प्लेस पर आ गया है travel and tourism development index के केस में। लेकिन फिर भी कंट्री ने साउथ एशियन रीजन में टॉप किया है। एंड ये जो इंडेक्स है ये बेसिकली 15 सालों से चला आ रहा है और हर 2 साल में एक बार निकलता है, ठीक है ना, बाइनली निकलता है, हर 2 साल में एक बार निकलता है। And travel and tourism development index कौन निकालता है? वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम निकालता है, याद रखेगा ये चीज़। अगली न्यूज़ है 22 मई को जो राजा राम मोहन रॉय जी थे उनकी to fiftieth birth anniversary celebrate की गई, 250वीं बर्थ एनिवर्सरी सेलिब्रेट की गई। देखो राजा राम मोहन रॉय पे क्वेश्चन इस बार 2022 में भी आ सकता है, है ना, ऐसा नहीं कि अभी की गई है तो 2023 में क्वेश्चन आएगा, 2023 में भी आ सकता है लेकिन 2022 में भी आ सकता है, है ना। यूपीएससी थोड़ा एडवांस भी चलता है ना। तो राजा राम मोहन रॉय के बारे में कुछ फैक्ट्स आपको पता होने चाहिए, जैसे कि 1815 में उन्होंने आत्मीय सभा बनाया था, है ना। इसके अलावा द कलकत्ता यूनिटेरियन एसोसिएशन 1821 में बनाया था, ब्रह्मो सभा 1828 में बनाया था जो बाद में फिर ब्रह्मो समाज में कन्वर्ट हो गई, है ना। इसके अलावा डेविड हेयर के साथ मिलकर के 1817 में उन्होंने हिंदू कॉलेज की स्थापना करवाई थी। हिंदू कॉलेज की डेविड हेयर के साथ मिलकर के उन्होंने स्थापना करवाई थी। तो ये तो फैक्ट बिल्कुल याद रखना, आत्मीय सभा 1815 याद रखना, 1817 में आप याद रखना कि डेविड हेयर के साथ मिलकर हिंदू कॉलेज बनाया था। इसके अलावा उन्होंने एक वेदांता कॉलेज भी बनाया था, खुद का ही वेदांता कॉलेज बनाया था। तो ये सब भी मैं आपको बता दूंगा, लेकिन ये फैक्ट्स जो बता रहा हूँ याद रखेगा। और 1828 में ब्रह्मो सभा जो कि बाद में ब्रह्मो समाज ऑफ ब्रह्मो समाज में कन्वर्ट हुई है, ब्रह्मो समाज ऑफ इंडिया नहीं, ब्रह्मो समाज में, है ना। राजा राम मोहन रॉय को राजा का टाइटल किसने दिया, ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है।
एग्जाम के बिल्कुल टिप्स में रहता है। तो राजा राम मोहन रॉय को राजा का टाइटल जो है वो मुगल एम्परर अकबर द्वितीय यानी कि अकबर सेकेंड ने दिया था, अकबर टू ने दिया था। राजा राम मोहन रॉय का राजा का टाइटल जो है वो अकबर टू ने दिया था। और रविंद्रनाथ टैगोर ने इनको, सॉरी रविंद्रनाथ टैगोर ने इनको काफ़ी ज़्यादा प्रेस किया था, इसको a luminous star in the firmament of Indian history कहा था। इसके अलावा इनको inaugurator of the modern age in India कहा था, inaugurator of the modern age in India, father of the Indian Renaissance भी आप सबको पता है इनको कहा जाता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है इनके आइडियाज़ अगर आप देखें तो ये मोनोथीज्म पे काफ़ी बिलीव करते थे। He was a believer of monotheism and इसीलिए इन्होंने जो क्रिश्चियनिटी है उसका ट्रिनिटिज्म जो है उसको उसके अगेंस्ट भी लिखा था और, और हिंदुज़म की पॉलीथीज्म के अगेंस्ट भी थे ये। तो पॉलीथीज्म ऑफ हिंदुज़म या क्रिश्चियन ट्रिनिटेरियनिज्म इसके अगेंस्ट ये थे और यूनिटेरियनिज्म या फिर मोनोथीज्म पे ये ज़्यादातर वो रखते थे। एंड इसके अलावा इन्होंने ये भी एक किताब लिखी थी प्रिसेप्ट्स ऑफ जीसस, है ना, प्रिसेप्ट्स ऑफ जीसस 1820 में इन्होंने किताब लिखी थी प्रिसेप्ट्स ऑफ जीसस, जिसमें उन्होंने रिजेक्ट किया था क्रिश्चियनिटी के जो वादे थे कि incarnation of God and all, उसको उन्होंने वो किया था। एंड ब्रह्मो समाज जिन्होंने बनाया था 1828 में, बाद में 1866 में जाकर के वो स्प्लिट हो गया, 1866 में जाकर के स्प्लिट हो गया। और जब 1866 में वो स्प्लिट हुआ तो उसमें दो पार्ट बने, जिसमें एक था Brahmo Samaj of India, Brahmo Samaj of India. तो ब्रह्मो समाज ऑफ इंडिया जो था उसमें केशव चंद्र सेन थे उसके लीडर, और आदि ब्रह्मो समाज जो था उसके देवेंद्र नाथ टैगोर थे। तो आदि ब्रह्मो समाज के देवेंद्र नाथ टैगोर थे और केशव चंद्र सेन जो थे, केसी सेन जो थे वो आ, आपके ब्रह्मो समाज ऑफ ब्रह्मो समाज ऑफ इंडिया के थे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं जो आपको पता होना चाहिए। इनकी जो राइटिंग्स थी उनमें कुछ इंपॉर्टेंट है, जैसे कि एक तो इन्होंने ब्राह्मणिकल मैगजीन लिखी थी 1821 में, फिर इसके अलावा इन्होंने एक बंगाली वीकली संवाद कौमुदी लिखे थे, लिखते थे ये बंगाली वीकली थी संवाद कौमुदी, और एक पर्शियन वीकली मिरातुल अकबर लिखते थे, मिरातुल अकबर। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो कि राजा राम मोहन रॉय जी की ज़िंदगी से संबंधित है। I hope you got clarity regarding facts, ये समझ में आ गया होगा। अब अभी एक और रिपोर्ट आई थी रिसेंटली जिसको ऑक्सफैम ने निकाला था। ऑक्सफैम आप सबको पता है कई रिपोर्ट निकालती है, इनइक्वालिटी इन सब के ऊपर निकालती रहती है, है ना, गरीबी, पॉवर्टी, इनइक्वालिटी के ऊपर, है ना। तो ऑक्सफैम ने एक रिपोर्ट और निकाली है, profiting from pain, profiting from pain एक रिपोर्ट है जिसमें कि ये कहा गया है कि जब कोविड नाइन्टीन था उस समय एक बिलियनियर हर तीस घंटे में इमर्ज हो रहा था, every thirty hours a billionaire was emerging, है ना। वहीं पे एक मिलियन लोग पॉवर्टी में जा रहे थे एवरी थर्टी थ्री आवर्स, हर तैंतीस घंटे में दस लाख लोग गरीबी में बिल्कुल जा रहे थे, और वहीं हर तीस घंटे में एक बिलियनियर डेवलप हो रहा था। तो इसका मतलब है कि some people were profiting from the poverty as well. And यही है रिपोर्ट जो है profiting from pain, Oxfam International की रिपोर्ट है। मैंने आपको इसलिए बताई गया कि आप मेंस आंसर राइटिंग में या कहीं पे भी अगर आप यूज़ करना चाहें तो आप इसको ईजिली यूज़ कर सकें, है ना। तो I hope you got clarity regarding that और आप इसको यूज़ करेंगे, ठीक है।
अब देखो आज एक आर्टिकल आया था एडिटोरियल में, देखो फर्स्ट फ्रंट पेज में ऐसी कोई खास न्यूज़ नहीं है। कपिल सिब्बल ने कांग्रेस छोड़ दी है और राज्यसभा को वो अभी तो इंडिपेंडेंटली वो लड़ेंगे, राज्यसभा के लिए चुनाव लड़ेंगे और समाजवादी पार्टी उनको सपोर्ट कर रही है। यासीन मलिक का नाम आपने सुना, सबने सुना होगा, टेरर फंडिंग के केस में इसको लाइफ टर्म दिया गया है, यासीन मलिक को लाइफ इम्प्रिजनमेंट दिया गया है टेरर फंडिंग के केस में। यूएसए में भी कल एक बहुत ही दुखद हादसा हुआ जिसमें एक गनमैन ने 19 बच्चों को गोली मार दी और मतलब 18 साल का ही था, कोई ऐसा गनमैन नहीं था, 18 साल का बच्चा था वो भी, और उसने 19, अमेरिका अमेरिका में क्या है ना, जितना ज़्यादा ये मॉडर्न बनने का वो ढोंग और चोचले रचते हैं ना, उतना ज़्यादा इन लोग के अंदर डिप्रेशन और इतना ज़्यादा ही ये साइकोलॉजिकली इतने वीक हैं, है ना। इंडियंस हो सकता है हम बहुत ज़्यादा मनी के मामले में हम इतना ज़्यादा डेवलप ना हो या हमारी इनकम पर कैपिटा इनकम इतनी ज़्यादा ना हो, लेकिन हम स्टेबिलिटी, मेंटल स्टेबिलिटी के केस में उनसे ज़्यादा है, बेटर है। और वहाँ पे जो मेंटल स्टेबिलिटी वही नहीं है, है ना, दिमाग सबका चकराया हुआ है पैसे की माया में। तो वही सारी चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें ज़रूरी नहीं कि पैसे से आपका हर चीज़ अच्छी ही हो। अगली है बल्कनाइजेशन ऑफ इंडिया। देखो ये आर्टिकल मैं आपको नहीं बताऊंगा क्योंकि इसमें ऑब्वियस सी बात है दो ज्ञानवापी मॉस्क और इन सब के ऊपर ये पूरा डिस्कशन है ज़्यादातर, है ना, कि हमको भूल जाना चाहिए, ये सारी चीज़ें हैं, लेकिन वो आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट नहीं है। यूपीएससी कभी आपसे नहीं पूछेगा कि हमको भूलना चाहिए कि याद रखना चाहिए। आ, ये इंपॉर्टेंट है बाल्कनाइजेशन जो है। देखो बाल्कन एक रीजन है, बैल, बैल, बाल्कन कंट्रीज़ हैं, है ना, 11 से 12 कंट्रीज़ हैं, कई लोग 11 कंट्रीज़ बोलते हैं, कई लोग 12 कंट्रीज़ बोलते हैं। Let me show you map of Balkan countries. एक बार मैं आपको बाल्कन कंट्रीज़ का मैप दिखा दूँ, उसके बाद आप लोग को याद रखना होगा तो आप याद रखिएगा। So as you can see in the map here, आपको ये बाल्कन कंट्रीज़ का मैं मैप दिखा रहा हूँ। देखो ये बेसिकली आपका तीन चार सीज भी है यहाँ पे और यहाँ पे कुछ कंट्रीज़ हैं। तो बाल्कन कंट्रीज़ में मेजॉरिटी, कई लोग बोलते हैं ग्यारह कंट्रीज़ आती हैं, कई लोग बोलते हैं बारह कंट्रीज़ आती हैं, ठीक है ना। तो अब मैं आपको बारह के हिसाब से बता देता हूँ। एक है स्लोवेनिया, स्लोवेनिया एक कंट्री है, स्लोवेनिया। हंगरी आपको दिख रहा होगा, स्लोवेनिया के बगल में बिल्कुल हंगरी। देखो क्या है, जब आप ऐसे ऐसे मैप पढ़ते हैं ना, ये छोटे छोटे मैप जब आप पढ़ते हैं तो आपको बिट्स एंड पीसेस में चीज़ें याद रह जाती हैं। जैसे मैं आपको कई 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 बार मैंने आपको बाल्टिक कंट्रीज़ बताई हैं, बाल्टिक में आपको मैंने लातविया, लिथुआनिया, एस्टोनिया बताया है, है ना। तो ये जब मैंने आपको बताया तो आपको वो याद रहेगा। फिर कई बार मैंने आपको बताया होगा कि भैया देखो ये ये बाल्कन कंट्रीज़ हैं। अब आज मैं आपको बाल्कन बता रहा हूँ। नॉर्डिक मैंने आपको बताया तो नॉर्वे, स्वीडन, फिनलैंड, आपको याद है कि यार ये एक ग्रुप ऑफ कंट्रीज है जो एक साथ है, है ना। तो इसी तरीके से अब आप बाल्कन कंट्रीज़ भी देख लीजिए, और बहुत ज़्यादा नहीं तो एटलीस्ट इतना तो याद रखिएगा कि कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं, उनका लोकेशन थोड़ा बहुत भी अगर याद रहे तो बेहतर रहेगा, है ना। अब आपको देखो ब्लैक सी यहाँ पे दिख रहा है, ब्लैक सी दिख रहा है। ब्लैक सी आप सबको पता है कि ये टर्की वाला पोर्शन टच करता है, है ना, ये टर्की का पोर्शन टच करता है। तो टर्की एक पार्ट हो गई, टर्की भी एक कंट्री हो गई, बाल्कन कंट्री हो गई, ठीक है ना। टर्की को भी माना जाता है कि ये बाल्कन कंट्री है।
ठीक है ना। दूसरी जो टर्की के जस्ट बगल में को ग्रीस है, तो अगर आपको अब फ्यूचर में आपको एटलीस्ट ये याद रहेगा कि ग्रीस कहाँ पर है, तो टर्की के बगल में है, ठीक है ना। वहीं पे यहाँ पे देखो एक, एक और आपको सी दिख रहा होगा, ये आपको एजियन सी दिख रहा होगा, यहाँ पे सी ऑफ मार्मरा दिख रहा होगा, है ना। तो यहाँ पे देखो ब्लैक सी है, मार्मरा सी है, सी ऑफ मार्मरा, फिर यहाँ एजियन सी है, है ना। तो ये आपको याद रखना है। और ये बेसिकली जो कुछ आपकी बाल्कन कंट्रीज हैं वो देखो एड्रियाटिक सी के भी बॉर्डर में बहुत सारी हैं। एड्रियाटिक सी आपका यहाँ पर है, तो एड्रियाटिक सी में देखो आपका स्लोवेनिया आ गया, क्रोशिया आ गया, बोस्निया हर्जेगोविना आ गया, मॉन्टीनीग्रो आ गया। तो ये एज इट इज़ आप याद रखिए, है ना, इसको याद रखिए, Slovenia, Croatia, Bosnia Herzegovina, Montenegro आपने यहाँ याद रख दिया, ठीक है ना। फिर एक अल्बेनिया भी आपकी कंट्री, ये भी आपकी यहीं पे आ गई, अल्बेनिया आ गई, ठीक है ना, जो क्या एड्रियाटिक पे ही है। तो पांच तो आपकी एड्रियाटिक पे ही आ गए, Slovenia, Croatia, Bosnia Herzegovina, Montenegro, Albania, ठीक है ना। फिर इसके बाद अगर आप देखें इधर, इधर आपकी तीन चार कंट्रीज और हैं जो जिसमें कि आपकी मेन है Hungary, Serbia, Macedonia, Bulgaria, Romania, ठीक है ना। कौन कौन सी? Hungary, Bulgaria, Romania, Serbia and Macedonia. नीचे की दो मैंने ऑलरेडी आपको बताई हैं, टर्की और ग्रीस। तो टर्की ग्रीस यहाँ की हो गई, पांच आपकी एड्रियाटिक के बॉर्डर में हो गई, तो ये सात हो गई, और पांच फिर आपकी यहाँ हो गई, Hungary, Serbia, Romania, Bulgaria, Macedonia. तो ये बारह कंट्रीज़ हैं जो कि आपकी बाल्कन कंट्रीज़ में मानी जाती हैं। तो I hope you got clarity regarding this map. थोड़ा बहुत ही इसको याद रखेगा, है ना, this is the thing which is important. फिर आपको थोड़ा सा एक्स्ट्रा देख लीजिए, यहाँ पे इटली है, एड्रियाटिक का एक साइड इटली बना रहा है, इधर साइड ये पांच बाल्टिक कंट्रीज बना रही हैं, फिर Balkan countries, sorry not Baltic, Balkan countries. तो यहाँ पे ये टिरेनियन सी है, टिरेनियन सी के इधर आइनियन सी है, आइनियन की फिर एजियन है, फिर मारमरा है, फिर ब्लैक सी है। तो ये ऑर्डर भी याद रखिएगा, west to east, east to west का जो मैंने थोड़ा बहुत बताया। तो I hope you got clarity regarding that. अगला जो आर्टिकल है वो है India must shift the discourse on abortion rights. ये जो आर्टिकल लिखा गया है ये लिखा गया है regarding the abortion rights in India. देखो एक्चुअली अभी रिसेंटली यूएस में एबॉर्शन राइट्स बहुत ज़्यादा न्यूज़ में, क्योंकि अभी जो वेड वाला केस था उसमें आपने देखा होगा जिसमें उन्होंने ये कहा है कि जो एबॉर्शन का है वो रिप्रेजेंटेटिव्स के हाथ में रहेगा, ना कि वुमेन का। तो, तो बॉडीली इंटीग्रिटी के ऊपर काफ़ी वहाँ पर भी सवाल चल रहा है कि भाई आ, जो वेमेन है उसके वेमेन बॉडी राइट्स हैं कि नहीं है, उसकी ऑटोनॉमी है कि नहीं उसकी बॉडी के ऊपर, ये सारी चीज़ें। उसी के लिए यहाँ पे इंडिया में भी लिखा गया है कि इंडिया में भी अगर आप देखो तो every six out of ten of all unintended pregnancies end in induced abortions. तो लगभग six out of ten of the unintended pregnancies, जो अनइंटेंडेड प्रेगनेंसीज होती है तो हर दस में से छः ऐसी प्रेगनेंसीज होती हैं जो कि इंड्यूस्ड अबॉर्शन की में एंड होती हैं। Forty five percent of all the abortions are unsafe, याद रखिएगा पैंतालीस परसेंट जितने भी अबॉर्शंस होते हैं उसमें से पैंतालीस परसेंट अनसेफ हैं, एंड उनमें से लगभग नाइन्टी सेवन परसेंट जो है वो डेवलपिंग कंट्रीज़ में हो रहे हैं, ठीक है ना। तो ये काफ़ी इश्यूज हैं जो अबॉर्शन रिलेटेड चल रहे हैं ऑलरेडी, ठीक है। इसके अलावा अगर आप देखें इंडिया में लगभग 10% मैटरनल डेथ्स जो होती हैं वो एबॉर्शन के कारण होती है। 10% of the maternal deaths in India take place because of the abortion and all. And इसके अलावा नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे आपने रिसेंटली देखा होगा, जिसमें उन्होंने ये भी बताया था कि 3% of all the pregnancies in India result in abortion. मतलब 3% प्रेगनेंसीज ऐसी इंडिया में जो हर बार एबॉर्शन में लीड करती हैं। इसके अलावा 53% of abortions in India are performed in private sector and only 20% are performed in the public sector. केवल 20% ही हैं जो कि पब्लिक सेक्टर में होती हैं, बाकी सारी जो 53% के आसपास है वो आपके, अ, इन द प्राइवेट सेक्टर होते हैं। 27% तो वुमेन अपने घर में खुद ही परफॉर्म करती हैं, ठीक है ना। तो ये सारे डेटा को देखने के बाद इस समझ में आता है कि एबॉर्शन जो है बहुत बड़ा इशू है, ऐसा कोई छोटा इशू नहीं, it's a very huge issue in India. और इसको मेंटेन करने के लिए इंडिया में केवल एक ही एक्ट जो कि है medical termination of pregnancy act 1971, 1971 में आया था medical termination of pregnancy act, जिसको M T P act of 1971 बोलते हैं। बाद में इसका अभी रिसेंटली 2021 में इसका अमेंडमेंट भी आया था, ठीक है, ठीक है ना। It was amended in 2021 as well, जिसमें फिर एक और कंडीशन जुड़ी गई कि भाई 24 हफ्तों के बियॉन्ड, 20 से 24 हफ्तों के बीच में कैसे आप कर सकते हैं। तो इसमें अलग-अलग कंडीशन है कि 20 हफ्तों तक आपको एक की ज़रूरत पड़ेगी, एक प्रैक्टिशनर की ज़रूरत पड़ेगी, मेडिकल प्रैक्टिशनर वो आपको बता सकता है कि आप कर सकते हैं कि नहीं। 20 से 24 के बाद आपको 2 मेडिकल प्रैक्टिशनर्स की ज़रूरत पड़ती है। फिर 24 के बाद आपको एक मेडिकल बोर्ड का अप्रूवल लेना पड़ता है, जिसमें केवल rarest of the rare cases आते हैं, जिसमें कि, अ, विमेन की जो, अ, जान है वो ख़तरे में हो, या फिर जो फीटल एबनॉर्मेलिटी हो, ये सारी चीज़ें कुछ कुछ अलग-अलग कंडीशंस हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर ऑथर ने देखो क्या बोला है, ऑथर ने कहा कि देखो पहली चीज़ तो आपको जो, अ, अबॉर्शन है, it should be provided to the women as a right to their to, right और autonomy over their own body. तो आपको ये प्रोवाइड करना है as a right on their own body. कुल मिलाकर के ऑथर ने सबसे पहली बात तो ये कही है। दूसरी चीज़ ऑथर ने ये कही है कि जो, अ, विमेन है, कई बार हमने देखा है कि बहुत सारे ऑब्स्टेकल्स होते हैं उनको फेस करने पड़ते हैं in access-, accessing the safe abortion care. Abortion care उनको सेफ मिल नहीं पाती है और इसमें उनको बहुत सारे ट्रबल फेस करने पड़ते हैं। सबसे पहला ट्रबल जो उनको फेस करना पड़ता है वो ये है कि बहुत सारी वुमेन को तो नॉलेज ही नहीं है कि भाई ऐसा अबॉर्शन के लिए भी ऐसा क्राइटेरिया है या ऐसा सिस्टम है या ऐसा आप लीगली उसको इस तरीके से कर सकते हो, क्योंकि ऑब्वियस सी बात है इंडिया में जो अबॉर्शन है वो विमेन अपने मन से नहीं कर सकती। उनके लिए उनको बेसिकली अगर पहले कुछ हफ्तों में भी अबॉर्शन लेना है तो उनको मेडिकल प्रैक्टिशनर्स की अप्रूवल लेनी पड़ेगी, ठीक है ना। तो ये that is the thing which is in, which is there in India. तो यहाँ पे पहली चीज़ तो आपको उनको अवेयर, अवेयर करना है, उनको आपको नॉलेज प्रोवाइड करनी है, स्पेशली जो, अ, जो ऐसे एरियाज़ हैं जो थोड़ा बैकवर्ड हैं, जो थोड़ा दूर रह गए हैं, है ना, उनको आपको बताना पड़ेगा। सेकंड है कि M T P act does not recognise abortion as a choice, they need the approval of medical professionals even in the first few weeks of pregnancy. ये भी मैंने आपको बताया था कि चूंकि उनको इतना ज़्यादा, अ, अप्रूवल लेना पड़ता है कि वो इतना कम्बरसम हो जाता है उनके लिए कि वो फिर लगता है कि वो घर में परफॉर्म कर ले। इसलिए हमने देखा कि 27% जो अबॉर्शंस हैं वो अनसेफ अबॉर्शंस घर में परफॉर्म करती हैं महिलाएं।
थर्ड जो है अगर आपने देखा होगा तो married and transgender people continue to face stigma and can be turned away from the health facilities forcing them to resort to unsafe care. तो कई अनमैरिड जो कपल होते हैं, अनमैरिड कपल जो होते हैं या फिर ट्रांसजेंडर पीपल है, वो बहुत ज़्यादा स्टिग्मा फेस करते हैं इंडिया में, है ना। They face a lot of stigma in India and they can be turned away from the health facilities, they can be turned away from the health facilities which forces them to resort to unsafe means. इसीलिए कई बार क्या होता है कि जब उनको भगा दिया जाता है या उनको हटा दिया जाता है वहाँ से, तो फिर वो अनसेफ मीन्स में चले जाते हैं, ठीक है ना। फोर्थ है mandatory reporting requirements under the protection of child from sexual offences bill POCSO 2011 law against child sexual offences impact privacy and hinder access of adolescent to safe abortion services. अब देखो ये तो ऑथर ने कुछ ज़्यादा ही फिर लिख दिया कि पॉक्सो के अंतर्गत देखो यहाँ पे रिक्वायरमेंट है कि आपको आ, जो मैंडेटरी रिपोर्टिंग करनी पड़ेगी इसकी, ये देखने के लिए देखो ये भी एक, एक तरीके से सेफगार्ड ही है। कई बार क्या होता है, कई बच्चे ऐसे होते हैं, कई जो 18 से कम की उम्र की लड़कियां ऐसी हैं जो कि सामने नहीं आती हैं, केसेस को बताती नहीं हैं और पॉक्सो का शिकार हो जाती हैं। तो ऐसे में उनको बचाने के लिए गवर्नमेंट ने किया, लेकिन अब ऑथर कह रहा है कि ये जो मैंडेटरी रिपोर्टिंग रिक्वायरमेंट है इस कारण से भी कई बार क्या होता है उनकी प्राइवेसी जो है वो हिंडर होती है और एडोलसेंट, एडोलसेंट को सेफ अबॉर्शन सर्विसेज नहीं मिल पाती हैं। तो देखो ये तो फिर कई, अब आपको अपॉर्चुनिटी कॉस्ट का नाम आपने सुना होगा कि अगर आप एक चीज़ कर रहे हैं तो दूसरी चीज़ आप नहीं कर सकते हैं ना, ऑब्वियस सी बात है। और यहाँ पर वही चीज़ है कि एक सिक्योरिटी भी एक बहुत बड़ा इशू है एडोलसेंट का, है ना, तो वहाँ पे उसके साथ खिलवाड़ नहीं कर सकते। तो ऑथर क्या होता है, तेज़ बनने के चक्कर में कई बार कुछ भी लिखने लगते हैं। तो वही है ऑथर कि तेज़ बनने के चक्कर में कुछ भी लिख रहे हैं। अब अगला पॉइंट है देखो, many are still coerced into agreeing to a permanent और long term contraceptive method as a prerequisite for getting abortion services. तो यहाँ पे ऑथर ने कहा कई लोगों को अभी भी डरा करके या कोर्स करके रखा गया है कि भैया आपको पहले permanent long term contraceptive method use करना पड़ेगा एक प्री रिक्विजिट के रूप में, उसके बाद ही आपको अबॉर्शन सर्विसेज मिल सकती हैं, ठीक है ना। और इसी तरीके से कई बार हेल्थ केयर प्रोवाइडर्स ही मोरालिटी का गाना गाने लगते हैं कि भाई पेरेंटल कंसेंट लेकर के आओ या एबॉर्शन करने से पहले, ये सारी चीज़ें। तो ये सारी चीज़ें क्या है, उनकी जो they can impose their own morality instead of the seeing the right of women over her body, instead of seeing the condition of women after that pregnancy and all, ये सारी चीज़ें ना देखते हुए वो अपनी मोरालिटी को सर्वोपरि रख देते हैं। और मोरालिटी को सर्वोपरि जैसे ही आपने रखा वैसे ही आपने ये काम करना, आप बोलोगे कि मैं नहीं कर पाऊंगा या मैं किसी की जान क्यों लूँ, ये सारी चीज़ें आप बोलोगे ना। This is what the author is saying. अब आपको ज़रूरी नहीं कि आप ऑथर के बातों से बिल्कुल तवज्जो रखें या ना रखें, ना। This is definitely your point of view, but I am just reiterating what the author is saying. ठीक है, आ, तो ऑथर ने यहाँ ये सारी चीज़ें बताई हैं। देखो, तो ऑथर का कुल मिलाकर के जो ओवरऑल कहना था ये था कि एक तो जो महिलाएँ हैं उनके राइट्स में थोड़ा सुधार हो, लॉ इस तरीके से बनाया जाए कि उनको एबॉर्शन एज अ चॉइस दिया जाए, ना कि abortion as, as enforced by someone else. ऐसा ना होना कि दूसरे की परमिशन पे या दूसरे की मर्जी पे डिपेंडेंट रहे एबॉर्शन। उनका राइट होना चाहिए, राइट, राइट होना चाहिए। एटलीस्ट कुछ हफ्तों तक तो उनको एज अ राइट मिलना चाहिए। उसके बाद maybe after some weeks it can be done based on that board requirement और मेडिकल प्रैक्टिशनर रिक्वायरमेंट, लेकिन एटलीस्ट कुछ हफ्तों तक तो it should be given to them as as their right. दूसरी चीज़ आपको ये भी समझना है कि भैया ट्रांसजेंडर पर्सनस जो हैं या फिर जो अनमैरिड कपल हैं या फिर जो सेक्स वर्कर्स हैं, कई बार सेक्स वर्कर के केस में भी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिला है कि उनको आ, उनको ये तो ये माना जाता है कि भैया उनके कोई राइट्स ही नहीं है, है ना। आज मैं आपको सेक्स वर्कर्स के ऊपर एक बहुत अच्छी न्यूज़ आई है बताऊंगा, लेकिन ओवरऑल अभी तक यही रहा है, स्टिग्मा जो रहा है वो, वो आपको दूर करना है। ये एक अच्छा पॉइंट है ऑथर ने जो बताया था। इसके अलावा ऑथर ने जो बताया कि मेन नॉलेज उनको प्रोवाइड करो कि किस तरीके से वो सेफ अबॉर्शन सर्विसेज ले सकती हैं, सेफ अबॉर्शन सर्विसेज अवेलेबल है, है ना। भले ही प्रोसेस कम्बरसम हो लेकिन एटलीस्ट वो प्रैक्टिस तो सेफ अप्लाई करवाएं। तो ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, that these are the things which are there. अगला जो आर्टिकल है वो है diversifying the plates for girls. अब यहाँ पे ऑथर ने आर्टिकल लिखा है कि एडोलसेंट जो गर्ल्स होती है उनको जो रिक्वायरमेंट होती है, जो न्यूट्रिएंट्स रिक्वायरमेंट होती है, विटामिन्स की रिक्वायरमेंट होती है, वो बहुत ज़्यादा होती है। इनफैक्ट वो मेल से भी ज़्यादा होती है, है ना। आपको पता है कि यही जो महिलाएं हैं या गर्ल्स जो हैं, they are the future population bearers of this country. उनके वो उनके पास एक ऐसी पावर है जो किसी के पास नहीं है ना। जो रिप्रोडक्टिव पावर है that is मतलब कि वो बहुत इंपॉर्टेंट है, और ऐसे के लिए फ्यूचर में वो हेल्दी रहें, ये सारी चीज़ें रहें, इसके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है कि वो बहुत पहले से एक proper nutrient, proper balance diet, ये सारी चीज़ें लेती रहे ना। अदरवाइज बाद में फिर जो अनीमिया की शिकायत या जो कई बार हमने देखा कि अनीमिया के कारण कई मैटरनल डेथ्स भी होती हैं, तो वो सारी प्रॉब्लम्स बाद में ना हो, इस कारण से उनको बहुत पहले से एक, एक डाइवर्सिफाइड उनको न्यूट्रिएंट्स और ये सारी चीज़ों की ज़रूरत पड़ती है। In fact more than male as well, है ना, उनको उनसे ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है। तो मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट्स दोनों ही हायर इंटेक में उनको मिलना चाहिए और एक डाइवर्सिफाइड वे में मिलना चाहिए, मतलब balance diet, micro nutrients, macro nutrients, हर चीज़ उनको मिलनी चाहिए। अब नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे फाइव जब आप पढ़ेंगे तो उसमें भी ये लिखा है कि जो अनीमिया है एडोलसेंट गर्ल्स में लगभग पाँच परसेंट की ग्रोथ देखने को मिली है as compare to national family health survey four. तो N H N F H S four के कंपैरिजन में N F H S five में पाँच परसेंट की ज़्यादा अनीमिया ग्रोथ देखने को मिली है। इसके अलावा ऑथर ने कहा है कि जो consumption of diverse food groups था वो लो था, जो एडोलसेंट गर्ल्स थी उनमें कम देखने को मिला। एंड इसके अलावा Tata Cornell Institute for Agriculture and Nutrition ने स्टडी की जिसमें उन्होंने कहा कि विमेन की जो डाइटरी डाइवर्सिटी इंडिया में वो डिक्लाइन कर गई है by 42% specially during the Covid. Covid के दौरान तो और ज़्यादा उनको जो डाइटरी, डाइटरी जो उनका डाइवर्सिटी था वो और, और ज़्यादा डिक्लाइन कर गया है, जहाँ पे उन्होंने कम फल खाए, कम वेजिटेबल्स खाई, कम एग्स खाए, ये सारी चीज़ देखने को मिली। इसके अलावा लॉकडाउन में जो मिड डे मील में weekly iron folic acid supplementation दिया जाता है, विफ्स जिसको बोलते हैं, weekly iron folic acid supplementation दिया जाता है, वो भी नहीं दे पाया गया है ना, स्कूल्स में भी नहीं दे पाया गया ये सारी चीज़ें। तो ये सारी चीज़ें जो है और ज़्यादा उनको वीक कर रही है और ज़्यादा उनकी जो न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स है उसको फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं, कर, कर रहे हैं। इसलिए विमेन are, ये, ये जो एडोलसेंट गर्ल्स हैं, they are further, uh, under more vulnerability of, uh, poor nutritional outcomes. तो ये ज़्यादा वल्नरेबल हो गई हैं towards the poor nutritional outcomes and all. तो ऑथर ने यही सारी चीज़ें कही कि भाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि आप पहले तो इनको प्रॉपर डाइट प्रोवाइड करो एंड ये वीकली आयरन फॉलिक एसिड, uh, जो फॉलिक, uh, फॉलिक एसिड सप्लीमेंट है उसके अलावा आप इनको एम्फेसिस करो कि जो डाइ-, डाइ-, डाइट है इनकी और ज़्यादा डाइवर्स हो और फिजिकल एक्टिविटी भी और ज़्यादा इंक्लूडेड रहे, है ना। तो ये सारी चीज़ें ऑथर ने सजेस्ट की है। दूसरी ऑथर ने सजेस्ट किया कि भैया इनको फ्रूट्स, वेजिटेबल, सीजनल जो डाइट चल रही है या मिलेट्स, स्पेशली जो मिलेट्स का इंक्लूजन ये भी किया जाए इनके डाइट्स में, है ना। एंड इनको न्यूट्रिशनल काउंसलिंग की बात यहाँ पे ऑथर ने कही है कि भैया न्यूट्रिशनल काउंसलिंग मिलनी चाहिए वुमेन को, स्पेशली जो एडोलसेंट गर्ल्स हैं उनको न्यूट्रिशनल काउंसलिंग दी जानी चाहिए। अब ये आप कम्युनिटी वर्कर्स के थ्रू दे सकते हो, होम विजिट के माध्यम से, स्कूल्स में आप एक स्ट्रॉन्ग इकोसिस्टम बना सकते हो, वर्चुअल काउंसलिंग के माध्यम से आप दे सकते हो, न्यूट्रिशनल काउंसलिंग के माध्यम से दे सकते हो, हेल्थ रिगार्डिंग, सैनिटेशन रिगार्डिंग, ये सारी आप इनको अलग-अलग, अ, जो है उसके माध्यम से आप इनको नॉलेज प्रोवाइड करो टुवर्ड्स this thing. इसके अलावा ऑथर, इसके अलावा ऑथर ने कहा है कि जो, अ, सर्विस डिलीवरी प्लेटफॉर्म्स हैं, जैसे कि, अ, कि हम, हमको ये देखना पड़ेगा कि स्कूल के अलावा हम किस तरीके से इनकी प्लेट्स को डाइवर्स कर सकते हैं, इनकी जो, अ, फूड ईटिंग प्लेट्स हैं उनको हम, अ, मतलब स्कूल्स के अलावा कैसे डाइवर्स कर सकते हैं, है ना। तो इनको सबसे पहले तो एक तो एक्यूरेट इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करो, इनके माँ बाप को दो। कई फैमिलीज़ में ऐसा है ना कि फैमिलीज़ में आज भी ऐसा है कि अगर दो रोटी है, बची हैं तो उसमें से डेढ़ रोटी कोशिश करेंगे कि लड़के को खिला दें और आधी रोटी लड़की को खिला दें, है ना। तो अभी भी जो है एक जो मेल फोकस सोसाइटी है उसका भी थोड़ा एटीट्यूड चेंज करने की ज़रूरत है, उसका जो बिहेवियरल चेंज है वो करने की ज़रूरत है। और कम्युनिटी में जब तक आप ये चेंजेस नहीं लाएंगे तब तक आप वुमेन की कंडीशन को कहीं सुधरता नहीं देख सकते। तीसरी चीज़ यहाँ पे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ ऑथर ने कहा है कि भैया इनकी जो मैरिज की एज है वो 18 से बढ़ा करके अब 21 कर दी जाए, क्योंकि जब मेल की 21 साल है तो विमेन की फिर 18 क्यों है। ऑथर ने कहा कि भैया वो कौन सा अलग से बन के आई हैं, उनको भी तो आप भैया 18 से 21 कर सकते हो ना। तो इससे उनको ज़्यादा टाइम मिलेगा, ना केवल उनको अपना एजुकेशन कंप्लीट करने में ज़्यादा टाइम मिलेगा। कई बार क्या होता है 18 साल से पहले ही प्रेशराइज करना शुरू कर देते हैं मैरिज के लिए। स्पेशली अभी बहुत सारे रीजन्स ऐसे हैं, आप अपने आप को मत देखिएगा, कई ऐसे भी रीजन्स हैं जहाँ पे इतनी प्रिविलेजेस या इतनी लग्जरी नहीं मिलती कि आप चौबीस, पच्चीस, छब्बीस साल तक तैयारी कर रहे हैं, सत्ताईस साल में तैयारी कर रहे हैं ना। तो इतनी लग्जरी अगर आपको मिल रही है तो उसका बेनिफिट उठाइए, उसको पढ़ने में लगाइए टाइम को, और डेफिनेटली आप मेहनत करके आगे बढ़िए। कई लोग ऐसे भी हैं जिनको सोलह साल, पंद्रह साल, चौदह साल में भी प्रेशराइज किया जाता है कि भैया शादी करो और बिल्कुल यहाँ से जाओ फिर अब, है ना। तो ये सारी चीज़ें होती हैं। इसके अलावा ऑथर ने लास्ट जो पॉइंट दिया वो है माइक्रो न्यूट्रिएंट्स का। क्या होता है कि कई कई बार क्या देखने को मिला है कि माइक्रो न्यूट्रिएंट्स बिल्कुल छूट ही जा रहे हैं, इसीलिए हिडन हंगर जो है वो बहुत ज़्यादा फैल रहा है। ऐसे में बहुत ज़रूरी कि जिंक और जो अदर हिडन हिडन जो माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं, जैसे कि विटामिन डी हो गया, विटामिन बी ट्वेल्व हो गया, आयरन हो गया, ये सारी चीज़ें छूटने ना पाएँ। और ऑथर ने कहा कि इसलिए पोषण जो टू पॉइंट ज़ीरो आया, पोषण अभियान टू पॉइंट ज़ीरो, उसमें ज़रूरी कि हम वुमेन की जितनी भी न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स उनको इंटीग्रेट करें और इंक्लूसिव एक सपोर्ट सिस्टम प्रोवाइड करें to the adolescent girls and all, ठीक है ना। That is what has been mentioned in this article. I hope you got clarity. अगला आर्टिकल है understanding the nature of US Taiwan relation. तो अभी बहुत ज़्यादा हम डिस्कस नहीं करेंगे कोई रिलेशन इस पर। सिंपल सी बात मैं आपको दो फैक्ट बता दूं। ताइवान आपको पता होगा ताइवान क्या है। ताइवान एक आइलैंड टेरिटरी है जो कि मेनलैंड चाइना के, के बिल्कुल कोस्ट के पास ही लोकेटेड है और ताइवान स्ट्रेट के अक्रॉस है। इसके अलावा यहाँ पे 1945 टू 1949 चाइना का सिविल वॉर चला, जिसमें वहाँ पे रूलिंग जो कुओमिंटांग नेशनलिस्ट गवर्नमेंट थी चाइना की, वो फिर हार गई। और कुओमिंटांग जब हारा तो फिर वो कहाँ भग गया, वो ताइवान भग गया। और जब ताइवान भगा तो वहाँ पर उसने रिपब्लिक ऑफ चाइना स्टार्ट किया, आरओसी जिसको बोलते हैं, रिपब्लिक ऑफ चाइना। एंड यहाँ पे जो मेन चाइना था, जहाँ पे मेनलैंड चाइना था, यहाँ पे people's republic of China establish हुआ। तो एक्चुअली चाइना बोलता है वन चाइना प्रिंसिपल, चाइना यही वन चाइना प्रिंसिपल है। चाइना कहता है कि भैया केवल एक ही चाइना है, वो है पीआरसी, जिसको पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना बोलते हैं। और वही जो आरओसी है वो कहता है कि चूंकि हम रूलिंग थे वहाँ पे चाइना में, कुओमिंतांग में, तो वो कहते हैं कि भैया republic of China is the real China. तो ताइवान बोलता है कि भैया हम आरओसी जो है हम ही असली चाइना है और ऊपर वाला पार्ट भी हमारा ही है, ठीक है ना। कुल मिलाकर के ये बात है। अब अगर आपको बताऊं यूएसए का क्या रहा है, तो यूएसए ने 1972 में already one China principle accept किया हुआ है। तो ये आपको अगर यूपीएससी कंफ्यूज करे कि यूएसए वन चाइना प्रिंसिपल नहीं मानता है या क्या है, तो यूएसए वन चाइना प्रिंसिपल मानता है, 1972 से मानता है, ठीक है ना, याद रखिएगा। और लेकिन हाँ, अभी चूंकि आपको पता है कि यूएसए वर्सेस चाइना बहुत ज़्यादा चलता है, इस कारण से वो क्या है कि ताइवान को काफ़ी सपोर्ट कर रहा है। और अभी रिसेंटली जो बाइडन ने ये भी कहा कि अगर चाइना अटैक करता है आ, तो हम ताइवान की मदद करेंगे, ये भी उन्होंने कहा है कि जैसा उन्होंने जो उन्होंने मिठाई दिखाई थी यूक्रेन को रशिया के अगेंस्ट, वही मिठाई उन्होंने ताइवान को चाइना के अगेंस्ट दिखा दी है। तो मुझे लगता है कि भविष्य में ताइवान का भी वही हाल होगा जो यूक्रेन का हाल होने वाला हुआ है।
I hope you got clarity regarding all these facts. अगला जो आर्टिकल है वो है monkey pox virus origins and outbreaks. तो ये मंकी पॉक्स वायरस के बारे में आर्टिकल है। तो मंकी पॉक्स वायरस ऑथर ने कहा एक नया वायरस नहीं है, ये पॉक्स वायरस फैमिली का वायरस है जो कि 1958 में पहली बार मंकीज़ में अडॉप्ट देखा गया था, इसीलिए इसका नाम मंकी पॉक्स है। और फर्स्ट ह्यूमन केस जो है वो 1970 में डेमोक्रेटिक रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो में आया था। एंड इसके बाद बहुत सारे स्पोरेडिक आउटब्रेक्स आपको देखने को मिलते मिले हैं इसके। और ये ह्यूमन टू ह्यूमन ट्रांसमिट हो सकता है बाय क्लोज कॉन्टैक्ट ओनली, बहुत क्लोज कॉन्टैक्ट से ये ह्यूमन टू ह्यूमन कॉन्टैक्ट होता है। इसी कारण इसके केसेस इतने ज़्यादा आपको नहीं देखने को मिलेंगे, क्योंकि फिर ऑब्वियसली बात है इसके क्योंकि सिम्टम्स जो हैं वो काफ़ी विजिबल सिम्टम्स हैं और आइसोलेशन में फिर व्यक्ति को रख दिया जाता है, लगभग 22-23 दिन के आइसोलेशन में रखा जाता है, जिस कारण से फिर कि वो उससे दूरी बना ले बना सकते हैं लोग और हो सकता है इसका थोड़ा आप एलिमिनेट कर सके इफेक्ट को। लेकिन ओवरऑल ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि अफ्रीकन कंट्री से ओरिजिनेट हुआ था, काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे सेंट्रल अफ्रीका स्पेशली वहाँ बहुत ज़्यादा है, एडजॉइनिंग फॉरेस्ट रीजन में बहुत ज़्यादा है। और ऑथर ने कहा है कि ये क्या इसका वायरस जो है म्यूटेट करता है। तो एक इंपॉर्टेंट डिफरेंस बता दूँ तो मंकी पॉक्स जो वायरस है वो एक डीएनए वायरस है, it's a DNA virus. Author के अकॉर्डिंग ये एक डीएनए वायरस है, इसलिए इसमें म्यूटेशन इतना ज़्यादा नहीं होता है। सार्स कोरोना वायरस 2 जो था वो एक आरएनए वायरस था। ये एक डिफरेंस जरूर याद रखना क्योंकि यूपीएससी आपसे ये स्टेटमेंट पूछ सकता है। मंकी पॉक्स वायरस एक डीएनए वायरस है, वहीं पे सार्स कोरोना वायरस जो था वो सार्स सीओवी टू जो था वो एक वो आपका आरएनए वायरस था, इसलिए उसमें आपको ज़्यादा वेरिएशंस देखने को मिले, म्यूटेशंस आपको ज़्यादा देखने को मिले। तो ये दो फैक्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। I hope you got clarity regarding that as well. आगे मूव करते हैं, देखते हैं क्या इंपॉर्टेंट न्यूज आर्टिकल्स हैं। Dreams take wings, army gets first women combat pilot. तो आर्मी को पहली विमेन कॉम्बैट पायलट मिल गई है, captain Abhilasha Barak. She has become the first women to join the army aviation corps as combat aviation after completion of 6 month combat army aviation course. तो याद रखिएगा, captain Abhilasha Barak, she is the first women combat pilot of army, Indian army. Indian army की पहली वुमेन कॉम्बैट पायलट हैं कौन? अभिलाषा बराक, कैप्टन अभिलाषा बराक। तो इनका जरूर याद रखिएगा। Supreme Court recognises sex work as a profession now. तो सुप्रीम कोर्ट ने सेक्स वर्क को एक प्रोफेशन के रूप में मान्यता दे दी है। Now this a very important news, याद रखिएगा। And significant order of Supreme Court recognising the sex work as a profession now, जिसके प्रैक्टिशनर्स को उन्होंने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि जो सेक्स वर्क के प्रोफेशनल्स हैं they will get proper dignity and equal protection under the law. Supreme Court ने पुलिस को डायरेक्शंस दिए हैं कि they should neither interfere not take criminal action against the adult and consenting sex workers. तो जो एडल्ट और कंसेंट, कंसेंटिंग सेक्स वर्कर्स हैं उनके अगेंस्ट पुलिस कोई एक्शन ना ले। इसके अलावा इन्होंने ये भी कहा है कि आ, ये कोई भी प्रोफेशन छोटा या ऐसा नहीं होता है, तो ये भी एज अ प्रोफेशन ही लेना है। And every person has a right to life dignity under article 21 of the constitution, तो वो इनको भी प्रोवाइडेड रहेगा चाहे वो किसी भी प्रोफेशन में वर्क एम्प्लॉयड हो।
सेक्स वर्कर्स को भी इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ है। Criminal law must apply equally in all the cases on the basis of age and consent. तो यहाँ पे ऑथर ने कहा क्लियर कट है, अगर आपकी एज ज़्यादा है, मतलब एडल्ट एज में हो आप 18 से ऊपर के, प्लस आप अपना कंसेंट से वो काम कर रहे हो अगर, तो फिर आपको कोई भी परेशान नहीं करेगा। This is what the author has said, the Supreme Court has said. And police को भी कहा है कि भैया refrain from taking any such activity against those who are consenting and those who are adult. अब ये इंपॉर्टेंट जो जजमेंट है वो आर्टिकल 142 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन के अंतर्गत सुप्रीम कोर्ट ने लिया है। अंडर आर्टिकल 142 आप सबको पता है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो लॉ या डिक्री पास कर सकता है। अंडर आर्टिकल 142 सुप्रीम कोर्ट क्या है, कंप्लीट जस्टिस के लिए कई बार लॉ या डिक्री पास कर देता है। तो ये एक तरीके से एज अ लॉ या एज अ डिक्री उन्होंने पास किया है, ठीक है ना, याद रखेगा। So Supreme Court has pass this thing important under article 142 of the constitution for complete justice, ठीक है ना, एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ कंप्लीट जस्टिस के लिए। So that is the thing which is important. I hope you got clarity regarding that as well. आगे मूव करते हैं, यहाँ पे एक और चीज़ है, ऑथर ने ये कहा है कि देखो कई बार क्या होता है कि अगर कोई बच्चा मिल जाता है किसी भी ब्रॉथल में या किसी प्रोस्टिट्यूट के साथ, तो ये माना जाता है कि वो उसको ट्रैफिकिंग करके लाया गया है। तो यहाँ पे भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि ये जो बायस है ये भी आपको रिमूव करना है। क्या हो सकता है कि वो उसका बच्चा हो या सेक्स वर्कर कोई बच्चा हो, तो आपको ये बायस भी दिमाग से निकाल देना है कि हमेशा ये ट्रैफिक करके ही लाएंगे। तो आपके पास रेमेडीज़ हैं, आप उनका डीएनए टेस्ट करा सकते हैं, आप देख सकते हैं, लेकिन एक स्टिग्मा या एक दिमाग में हाइपोथेसिस बना करके या प्रेजुडाइज बना करके आप सिर्फ उनको पकड़ लें तो ये ये भी गलत है, है ना। याद रखिएगा सेक्स वर्कर के केस में ये चीज़ें ज़रूरी हैं। ऑथर ने यह भी कहा कि सेक्स वर्कर होना अपने आप में गुनाह नहीं है, एक ब्रॉथल चलाना इलीगल है। ये याद रखना कि ऑथर ने ये ज़रूर कहा है यहाँ पे कोर्ट ने कि रनिंग ब्रॉथल इज़ इलीगल, तो वो आपको ज़रूर देखना है कि इस तरीके से ये ना हो। अदरवाइज़ जो जो सेक्स वर्कर हैं अगर वो वॉलंटरीली वो काम कर रहे हैं दैट इज़ नॉट इलीगल। तो यहाँ पे दिखा है कि voluntary sex work is not illegal and only running the brothel is unlawful. तो running a brothel is unlawful but having voluntary sex work is not illegal. तो ये आपको इंपॉर्टेंट चीज़ है जो कि यहाँ पे ऑथर ने कही है। एंड ऑथर ने ये भी कहा कि अगर वो कई बार सेक्सुअल वर्कर्स आपके पास आएंगे, सेक्स वर्कर्स आएंगे और सेक्स की ही सेक्स रिलेटेड या सेक्सुअल रिलेटेड आपके आपके यहाँ कंप्लेंट दर्ज कराएंगे, तो आपको वो भी दर्ज करनी है। ऐसा नहीं कि आ, उनके साथ भी सेक्सुअल अब्यूज़ हो सकता है। तो ऑथर ने कहा, यहाँ पे कोर्ट ने काफ़ी चीज़ें क्लियर करते हुए कही कि भैया you have to take utmost care on that regard and that is what has been mentioned in this article. I hope you got clarity regarding that. आपको समझ में आ गया होगा, है ना। आगे देख लेते हैं, आपको कुछ और अगर न्यूज़ आइटम बतानी है तो मैं दे, देख लेता हूँ। तो यहाँ पे तो ऐसी कोई खास न्यूज़ आइटम नहीं दिख रहा है। So that is it for the day friends. I hope you like our video. Please do like and subscribe. Keep loving us, keep sharing us. Thank you, have a nice day.